आप सभी को मेरा नमस्कार और जय मसीह की। आजकल जो दौर चल रहा है महामारी का, हम सब उसे जानते हैं और कोरोना जिसने पूरे देश में, पूरी दुनिया में तहलका मचा के रखा हुआ है और कईयों की जानें भी जा रही हैं। इसलिए आप ज़रूर अपने आप को प्रोटेक्ट करके रखें, सुरक्षित रहें और जो भी ज़रूरत है उसको आप पूरा करें। तो चाहे हम कोरोना की बात करें, चाहे बीमारियों की बात करें, चाहे आंसुओं की बात करें, दुख, तकलीफ, दर्द, लड़ाई झगड़े, सुनामी, आतंकवाद, भूकंप, अरे साहब मैं क्या क्या नाम लूं, ये सब प्रकार के रगड़े झगड़े और नकारात्मक चीज़ें जो हम मनुष्यों के साथ और पूरी, पूरी सृष्टि के साथ हो रहा है। काश एक ऐसा समय आता है जब इसका अंत होता, लेकिन अभी तक ऐसा कुछ नहीं है। और हम जानते हैं कि ये जो सृष्टि है, जैसा कि आप देख रहे हैं इस डायग्राम में जो आपके पास है, कि ये सृष्टि जो है ये पुरानी सृष्टि है। वो पुरानी सृष्टि जो श्रापित है, सृष्टि भी श्रापित है, मनुष्य जाति भी श्रापित है, पूरा एनिमल किंगडम, हर हर चीज इस पृथ्वी में, इस संसार में, इस सृष्टि में श्रापित पाई जाती है। और इसीलिए मैंने इसको काले रंग से आ, आपको बताने की कोशिश किया। और इसका अंत क्या है? मौत, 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 मौत। जी हाँ, और क्योंकि पाप की मजदूरी तो मौत है, आप अच्छी तरह से जानते हैं, बाइबल में इस प्रकार से लिखा हुआ है कि पाप की मजदूरी मौत है। और जो पाप से जब हम ग्रसित हैं, पापी स्वभाव से ग्रसित हैं, तो उसका जो रिजल्ट है, जो परिणाम है, वो तो मौत ही है। तो कब, कब आखिर कब तक इस प्रकार की सृष्टि से जिसमें हम रहते हैं, ग्रसित है, कब छुटकारा मिलेगा? ये प्रश्न कभी-कभी हम हताश होकर के पूछते हैं, प्रभु कब तक ऐसी बातें होंगी, कब तू आएगा? हमारी दृष्टि लगातार लगी हुई है उन बादलों की ओर जब तुरही फूकी जाएँगी और हमारे प्रभु यीशु मसीह आएँगे। लेकिन तब तक हमें इंतजार कर, करना है। जी हाँ, और बिल्कुल साफ रीति से लिखा हुआ है परमेश्वर के वचन में, जो पुरानी सृष्टि है या जो पुरानी जो बातें, जो पृथ्वी है जिसमें हम पाप में ग्रसित हैं और पूरा जो सृष्टि है श्रापित है, हम उसमें रहते हैं और उसके परिणाम को हमें भुगतना जरूरी होता है। और इसीलिए ये सब चीज़ें, बीमारी, कोरोना, आतंकवाद, मौत, दुख, दर्द, तकलीफ, ये सब चीज़ें आती हैं।
क्या इसका कोई अंत है? जी हाँ, इसका अंत है, बिल्कुल अंत है। और इसके बारे में पढ़ते हैं, यही बाइबल हमें एक आशा देती है कि भाई ये जो है ना पुरानी सृष्टि, ये चली जाएगी, जिसका अंत क्या है? मौत है, और ये चली जाएगी एक दिन। अब कब जाएगी ये तो परमेश्वर जानता है, लेकिन जाएगी जरूर। अब जरा मैं आपके लिए कुछ पढ़ दूं परमेश्वर के वचन से, ताकि ये बात बिल्कुल साफ हो जाए। रोमियो की पत्री और उसका आठवां अध्याय, रोमियो उसका आठवां अध्याय मैं आपके लिए पढ़ूंगा और उसका अठारह पद से ध्यान से सुनिए कि किस प्रकार से ये पृथ्वी करहा रही है, सृष्टि करहा रही है। और आप जानते हैं कि जब कोई माँ बच्चे को जन्म देती है, नौ महीने तक वो अपने पेट में लेके घूमती है और फिर उसका जनने का समय आता है तो कितनी पीड़ा होती है। ठीक उसी प्रकार से ये एक प्रकार का करहाना है और वो समय जल्दी आने वाला है जब हम इन प्रकार की कराहनों से, इन प्रकार के दुख दर्द से छुटकारा हमें मिलेगा। सो मैं आपके लिए पढ़ूंगा रोमियो की पत्री उसका आठवां अध्याय अठारह पद से। क्योंकि मैं समझता हूं कि इस समय के दुख और क्लेश उस महिमा के सामने जो हम पर प्रकट होने वाली है कुछ भी नहीं है, क्योंकि सृष्टि बड़ी आशा भरी दृष्टि से परमेश्वर के पुत्रों के प्रकट होने की प्रतीक्षा कर रही है। क्योंकि सृष्टि अपनी इच्छा से नहीं, पर अधीन करने वाले की ओर से व्यर्थता की अधीन इस आशा से की गई कि सृष्टि भी आप ही विनाश के दासत्व से छुटकारा पाकर परमेश्वर की संतानों की महिमा की स्वतंत्रता प्राप्त करेगी। क्योंकि हम जानते हैं कि सारी सृष्टि, ध्यान से सुनिए इसको, क्योंकि हम जानते हैं कि सारी सृष्टि अब तक मिलकर कराहती और पीड़ाओं में पड़ी तड़पती है, और केवल वह वही नहीं, पर हम भी जिनके पास आत्मा का पहला फल है, आप ही अपने में कराहते हैं और लेपालक होने की, अर्थात अपने देह की छुटकारे की प्रतीक्षा करते हैं। तो यहाँ पर हम पढ़ते हैं हमारे प्रियो, मेरे भाई बहनों, कि ये पृथ्वी, ये सृष्टि करा रही है और वो पुत्र को जन्म देगी, है ना। यहाँ पर एक चित्रण के रूप में दिया गया है। अब जैसे कि जो गर्भवती माँ है वो नौ महीने तक किस प्रकार की कराहनों से, पीड़ाओं से, दुख मुसीबत से गुजरती है, और जब उसका डिलीवरी का समय आता है और जब डिलीवरी होती, आहा, सब दुख दर्द सब कुछ खत्म हो गया।
क्योंकि उसको एक एक चाइल्ड मिलता है, एक बच्चा मिलता है, चाहे वो लड़की हो लड़का, और बड़ी खुश होती, सब जितनी चीजें सब भूल जाती, जो भी दुख दर्द। ठीक ठीक उसी प्रकार से ये पृथ्वी करहा रही है और वो समय आएगा जब हम सब उस नए नई जो पृथ्वी है उसकी ओर हम देखेंगे और हमारा छुटकारा हो जाएगा इस दुख दुख दर्द और मुसीबत और बीमारियों से और मौत से। क्योंकि पुरानी सृष्टि, पुरानी पृथ्वी जो है सिर्फ मौत ही को पैदा करती है, क्योंकि पाप का जो परिणाम है, पाप का जो दासत्व है, वो पूरी सृष्टि पर है, है कि नहीं? मैं इसी से संबंधित एक और पद आपके लिए पढ़ूँगा ताकि आप इसको और अच्छी तरह से समझ सकें। दूसरा पतरस उसका तीन अध्याय, दूसरा पतरस और उसका तीन अध्याय और उसका दस पद, देखिए क्या लिखा हुआ है। परंतु प्रभु का दिन चोर के समान आया जाएगा। उस उस दिन आकाश बड़े शोर के साथ जाता रहेगा। ये देखिए यहाँ पर, उस दिन आकाश क्या होगा? बड़े शोर के साथ जाता रहेगा। आपने शायद शोर सुना होगा, लेकिन ये वाला शोर तो भैया बहुत ही भयंकर होगा। हाँ, क्योंकि प्रभु का दिन आ गया। और उस दिन आकाश बड़े शोर के साथ जाता रहेगा और तत्व बहुत ही तप कर पिघल जाएँगे और पृथ्वी और उसके कामों का न्याय होगा। तो हम देखते हैं मेरे प्रियो कि ये पृथ्वी टल जाएगी, ये सृष्टि टल जाएगी, पुरानी सृष्टि खत्म हो जाएगी। हालेलुया। एक नया, एक नई आशा आप लोगों के लिए, हमारे लिए है कि ये खत्म हो जाएगा, ये हमेशा के लिए नहीं है यहाँ पर। हाँ, यही तो आशा है मसीहियों के लिए, विश्वासियों के लिए, जिन्होंने अपना जीवन प्रभु यीशु मसीह को दिया है। जी हाँ, इसी में तो हम एक्साइटेड हो जाते हैं, हालेलुया बोलते हैं और खुशी का एक आभास हमारे जीवनों में होता है। इसी प्रकार की बातें और भी लिखी हुई मैं आपके लिए पढ़ूँगा, जो प्रकाशित वाक्य है, आखिरी किताब, शायद आपने सुना होगा, प्रकाशित वाक्य, उसका आख आखिरी किताब का 21वां अध्याय, और वहाँ पर भी ऐसी कुछ बात लिखी जो मैं आपके सामने पढ़ना मांगूँगा। 21 अध्याय और उसका पहला पद, सुनिए वचन क्या कहता है। वो यहाँ पर दो बातें दिखी गई हैं कि नया आकाश, नई सृष्टि होगी, नई पृथ्वी होगी, क्योंकि पुरानी पृथ्वी, पुराना आकाश सब जाता रहेगा। ये जो ना ना पुरानी सृष्टि हो जाती रहेगी। सुनिए, फिर मैंने नए आकाश और नई पृथ्वी को देखा, क्योंकि पहला आकाश और पहली पृथ्वी जाती रही थी और समुद्र भी न रहा। आहा, यही है ना वो पुराना जो आकाश है, पुरानी सृष्टि है, पुरानी पृथ्वी है, वो जाती रहेगी और उसके साथ साथ मौत भी चला जाएगा। हाँ, ये तो परमेश्वर का वचन यहाँ पर लिखा हुआ है जो सत्य है आपके लिए और मेरे लिए यहाँ पर लिखा हुआ है। आ, तो हम देखते हैं प्रियो कि किस प्रकार से ये जो है पुरानी पृथ्वी जाएगी। अब दूसरी बात, जो दाहिनी तरफ जो पिक्चर है या डायाग्राम है, आ, गोला आकार में नीले कलर का, वो नई सृष्टि है। जब पुरानी पृथ्वी चली गई, पुरानी सृष्टि चली गई, तो परमेश्वर नई सृष्टि लाएगा, एकदम नया, फ्रेश। और वो तो साहब आनंद ही आनंद, आनंद ही आनंद, ना दुख, ना मुसीबत, ना कोरोना, ना बीमारी, ना मौत, ना दर्द, ना सुनामी, ना आतंकवाद, ना भूख। अरे साहब ये सब चला जाएगा, क्योंकि पुराना जो पृथ्वी है ना, पुरानी पृथ्वी और सृष्टि, उसकी, उसके साथ जो जो चीजें लटकी हुई थी, लगी हुई थी, वो निकल जाएगा, जैसा कि हमने पहले भाग में किया। अब नई सृष्टि आ गई। हाँ, यह है परमेश्वर का वचन। तो क्या लिखा हुआ है? वही प्रकाशित वाक्य उसका 21 पहले में क्या लिखा? फिर मैंने नए आकाश और नई पृथ्वी को देखा। <laughs> नया सृष्टि, नया आकाश, नई पृथ्वी, वो बिल्कुल अलग होगा, डिफरेंट होगा। और इसी से संबंधित मैं एक और पद पुराने नियम से पढ़ूंगा ताकि आप और इसको अच्छी तरह से भली भांति समझ सके। यशायाह की किताब और उसका पैंसठ अध्याय, यशायाह उसका पैंसठ अध्याय और उसका सत्रहवां पद क्या लिखा हुआ है? ये जो भविष्यवाणी की गई है नई पृथ्वी का, वो यहां पर लिखा हुआ है, हजारों साल पहले लिखा हुआ है। सो यशायाह उसका पैंसठ और सत्रह, क्योंकि देखो मैं नया आकाश और नई पृथ्वी उत्पन्न करता हूं। आमीन। और पुराना चला गया, और पहली बातें स्मरण न रहेंगी और सोच विचार में भी न आएंगी। कितनी खुशी की बात है, है ना? तो हम देखते हैं प्रियो कि जो जो नकारात्मक चीजें थी, खराब बातें थी, श्रापित वाली बातें थी, मौत थी, दर्द, दुख, मुसीबत और ये तरह तरह की बीमारियां हैं, ये सब निकल जाएंगे, बह जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। बिल्कुल परमेश्वर को खत्म कर देगा और उसकी जगह नया शहर, नई पृथ्वी, नई सृष्टि। वाह वाह वाह, मैं तो भैया उसका ये इंतजार कर रहा हूं और आशा है कि आप भी उसका इंतजार करें। लेकिन इंतजार करने के लिए ये है कि प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण करना है। हाँ, तभी ये बातें परमेश्वर हमारे लिए देगा, ये तो है।
जब हम प्रभु यीशु मसीह को नया, नए रूप से ग्रहण करते हैं, अपना जीवन देते हैं, अपने पापों से माफी मांगते हैं, तो नया आकाश, नई पृथ्वी, नया शहर, सब कुछ, नई सृष्टि हमारे लिए आशीष के रूप में परमेश्वर हमें क्या करेगा, देगा। अच्छा, आइए जरा इस नई पृथ्वी और नए सृष्टि में क्या बातें नहीं है। यहाँ पर जीवन, सिर्फ जीवन है। पुरानी पृथ्वी के साथ क्या था? मौत, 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 दुख, मुसीबत, काला, सब कुछ है। लेकिन नई सृष्टि में क्या है जो परमेश्वर देगा? जीवन ही जीवन, अनंत काल का जीवन। वहां तो मौत का सवाल ही नहीं साहब। जी हाँ, जीवन ही जीवन। यही तो खुशी की बात है। और मैं यही खुशी की बात मैं आपको बताना मांगता हूं कि ठहरिए, ठहरिए, एक समय आ रहा है, अब वो नई, नया, नयापन आ जाएगा एकदम से हम सबों के लिए। मेरी तो आशा है कि हम सबों में नई सृष्टि है जब हम प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण करते, लेकिन हम देखेंगे भी, फील भी करेंगे इस नई सृष्टि को। अच्छा, इस नई सृष्टि के बारे में जरा और भी कुछ बातें देखते हैं। मैं पढ़ूंगा आपके लिए। वापस हम चलते हैं प्रकाशित वाक्य और उसका 21 अध्याय। हम्म? तो मैं एक से सात पद आपके लिए पढ़ूंगा। सुनिए यहां पर क्या डिस्क्रिप्शन दिया है इस नए शहर का, नई पृथ्वी का, जो परमेश्वर आपको और मुझको देगा। सुनिए, फिर मैंने नए आकाश और नई पृथ्वी को देखा, क्योंकि पहला आकाश और पहली पृथ्वी जाती रही और समुद्र भी न था। फिर मैंने पवित्र नगर नए यरूशलेम को स्वर्ग से परमेश्वर के पास से उतरते देखा, और वह उस दुल्हन के समान थी जो अपने दुल्हे के लिए श्रृंगार किए हो किए हो। फिर मैंने सिंहासन में से किसी को ऊंचे शब्द से यह कहते हुए सुना, देख, परमेश्वर का डेरा मनुष्यों के बीच में है, वह उनके साथ डेरा करेगा और वे उसके लोग होंगे, और परमेश्वर आप उनके साथ रहेगा और उनका परमेश्वर होगा। हालेलुया। और वह उनकी आंखों से सब आंसू पोंछ डालेगा। कितनी खुशी की बात है, आंसू तो है ही नहीं वहां, परमेश्वर पोंछ देगा ना। और उसके बाद मृत्यु न रहेगी, न शोक, न विलाप, न पीड़ा रहेगी, क्योंकि पहली बातें जाती रहीं। यह है साहब नई सृष्टि का वर्णन। आशा है कि आप तैयार हैं इस नई सृष्टि के लिए। अच्छा, पांचवा पद भी सुन लीजिए। और जो सिंहासन पर बैठा था उसने कहा, मैं सब कुछ नया कर देता हूँ। फिर उसने कहा, लिख ले, क्योंकि ये वचन विश्वास योग्य और सत्य है। ऐसी नहीं कि कहा कोई कहानी है झूठी दिलासा के लिए। ऐसे कई लोग हैं झूठी दिलासा देते हैं अन्य जातियों में, ये नहीं है। ये सत्य परमेश्वर का जीवित विश्वास योग्य वचन है और लिखा हुआ है, क्योंकि ये वचन क्या है? विश्वास योग्य और सत्य है। फिर उसने मुझसे कहा, ये बातें पूरी हो गई हैं। मैं अल्फा और ओमेगा हूँ, आदि और अंत हूँ। मैं प्यासे को जीवन के जल के सोते में सेत मेत में पिलाऊँगा। आहा, जो जय पाए वही उन वस्तुओं का वारिस होगा और मैं उसका परमेश्वर होऊँगा और वह मेरा पुत्र होगा। कितनी अच्छी है, गुड न्यूज है। अरे साहब, ये गुड न्यूज है, अनंत जीवन अनंत काल के लिए। ये थोड़ा सा जो चल रहा है ना अभी, <laughs> ये ज्यादा नहीं चलेगा। ये पाप का कहर, पाप का जो श्राप है, ज्यादा नहीं चलेगा। है, डराता है लोगों को ये। हमें प्रभु यीशु मसीह में जय होना है और उस नई सृष्टि के लिए जो आएगा, क्योंकि ये सब निकल जाएगा। ये तो you know आकाश टल जाएगा, पृथ्वी टल जाएगी, सब कुछ टल जाएगा, सृष्टि खत्म हो जाएगी, पुरानी बातें खत्म हो जाएगी। नई सृष्टि, नया संसार, नया आकाश, हाँ, नई पृथ्वी। तो यही है। आगे और जरा देख लेते हैं इसी से संबंधित आ, और भी कुछ बातें लिखी हुई हैं इस नई पृथ्वी के बारे में। बाईसवां अध्याय, प्रकाशित वाक्य, उसका बाईसवां अध्याय और उसका पाँच पद क्या लिखा हुआ है सुनिए साहब, बिल्कुल फर्क है पुरानी सृष्टि से, पुरानी पृथ्वी से। वहाँ लिखा हुआ, यहाँ लिखा हुआ है, फिर वहाँ रात नहीं होगी। क्या गुड न्यूज है, हैं? आपको इलेक्ट्रिसिटी की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, हैं? और उन्हें दीपक और सूर्य के उजियाले की आवश्यकता भी नहीं होगी। क्यों? क्योंकि प्रभु परमेश्वर उन्हें उजियाला देगा और वे युगान युग युगान युग युगान युग राज करेंगे। हाँ, फिर उसने मुझसे कहा, ये बातें विश्वास योग्य और सत्य है। और प्रभु ने, जो भविष्यद्वक्ताओं की आत्माओं का परमेश्वर है, अपने स्वर्गदूत को इसलिए भेजा कि अपने दासों को वे बातें जिनका शीघ्र पूरा होना अवश्य है दिखाए। और देख, मैं शीघ्र आने वाला हूँ। धन्य है जो इस वचन की भविष्यवाणी की बातों को मानता है। मेरे प्रियो, कितनी खुशी की बात है, कितनी डिलाइटफुल चीज परमेश्वर ने आपके लिए और मेरे लिए रखी है। और लिखा हुआ है, हम जो उसके कहलाते हैं पुत्र और पुत्रियाँ हैं, नए जन्म पाए हैं, पापों से पश्चाताप किया, हम परमेश्वर पिता के सामने दंडवत करेंगे, पाँव में गिर जाएँगे, बोलेंगे धन्यवाद प्रभु, धन्यवाद इस नई सृष्टि के लिए। और ये हम कितने हमारा आनंद से भर जाएगा हमारा दिल, है ना। सो, आज हमने देखा कि पुरानी सृष्टि और उसके साथ जो कहर, जो दुख, मुसीबत, तकलीफ, मौत, जो भी चीजें हैं वो पुरानी सृष्टि के साथ चली जाएँगी। वो करा रही है अभी, हाँ, अभी करा रही है, लेकिन वो खत्म हो जाएगा, निकल जाएगा, फिनिश वंस फॉर ऑल, हमेशा के लिए। लेकिन उसके बाद उसके बाद परमेश्वर क्या लाएगा? नई सृष्टि लाएगा, नई पृथ्वी लाएगा, नया आकाश होगा, नया शहर हो गया, ओ न्यू हेवन एंड अर्थ। और उसमें आप और हम क्या करेंगे? राज्य करेंगे। और वहाँ पर कोई बीमारी नहीं, कोई मुसीबत नहीं, कोई मौत नहीं, कोई दुख नहीं है। वहाँ सूरज भी नहीं होगा। अभी तो सूरज चमक रहा है, हमें चाहिए ये सूरज भी एक दिन खत्म होने वाला है। आपको पता है, वैज्ञानिक कहते हैं कि सूर्य एक दिन खत्म होने वाला, उसकी ऊर्जा खत्म हो जाएगी, ये सब खत्म हो जाएगा। लेकिन जो नई सृष्टि है, जो इसमें परमेश्वर हमारा राजा होगा और हम उसके वारिस होंगे, वहाँ पर परमेश्वर खुद ही दीपक है। रात नहीं होगी वहाँ, अंधेरा तो होगा ही नहीं, सवाल ही नहीं उठता। क्यों? क्योंकि हम जीवते परमेश्वर के साथ युगान युग अनंत काल तक रहेंगे और वहाँ जीवन ही जीवन, आनंद ही आनंद। और ये नहीं एक साल, दो साल, सौ साल, करोड़ों साल, अरे साहब अनंत। अनंत का मतलब है जिसका कोई अंत नहीं। ऐसा परमेश्वर आपके लिए, हमारे लिए, विश्वासियों के लिए, प्रभु पर, आ, प्रभु के पीछे चलने वालों के लिए इनाम के तौर पर, वारिस के तौर पर रखा। ये गुड न्यूज दूसरों को बताइए, हम्म, बताइए दूसरों को। प्रभु यीशु मसीह भाई आपके पापों के लिए मारा गया, गाड़ा गया और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, और उस पर विश्वास करके इस अनंत जीवन के सहभागी आप हो सकते हैं। और मेरी आशा है कि आप जो सुन रहे हैं वो आपने भी प्रभु यीशु मसीह को अपना जीवन दिया है। तो आइए हम उस पुरानी सृष्टि जो थोड़ा समय है, दर्द है, सह लेते हैं, है? थोड़ा सह लेते हैं, कोई बात नहीं, लेकिन जब अंत जो आएगा प्रभु यीशु मसीह का आएगा, जब आएँगे वो, तो ये सब पुराना खत्म होकर के नया आपके लिए और मेरे लिए आएगा। आमीन।